Hello guys, sir welcome all of to the our YouTube channel Gyan with sachin। तो यूपी पॉलिटेक्निक काउंसलिंग 2022 अभी आपकी चल रही है और थर्ड राउंड तक कंप्लीट हो चुका है और थर्ड राउंड तक के बच्चों का एडमिशन भी हो चुका है। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स के जो डाउट है वो मैं आज सॉल्व करने वाला हूँ कि कॉलेज अच्छा नहीं मिला तो क्या करें। अब choice locking problem after third round अगर आपको अच्छा कॉलेज नहीं मिला तो क्या करेंगे आप, ठीक है। उसके साथ साथ ही अगर आपको थर्ड राउंड तक कोई कॉलेज नहीं मिला है तो क्या करें, तीन हज़ार रुपये फ़ीस का क्या होगा, इन सब के बारे में सारे डाउट्स को मैं क्लियर कर दूंगा इस वीडियो के माध्यम से, ठीक है। तो चलिए अपनी इस वीडियो की शुरुआत करते हैं। और चैनल पर पहली बार विजिट करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लो। उसके साथ साथ ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे लिंक गिवन है एडमिशन से रिलेटेड, डॉक्यूमेंट हो चाहे एडमिशन डीडी हो, एंटी रैगिंग फॉर्म हो, मेडिकल सर्टिफिकेट हो, और सबसे इंपॉर्टेंट है मेरे टेलीग्राम का चैनल। वहाँ पर आपको कोई भी जानकारी जो आती है jeecup की तरफ से सबसे पहले मैं वहाँ पर अपडेट कर देता हूँ, बाद में वीडियोस के माध्यम से आपको देता हूँ, तो उसको आप जाकर ज्वाइन कर लो। चलिए बिना टाइम वेस्ट के अपनी वीडियो की शुरुआत करते हैं। देखिए भाई, आपने थर्ड राउंड तक, पहले राउंड में जो कॉलेज फिल करे थे वही आपके तीसरे राउंड तक मिलते हैं, और आपने एनालाइज करा होगा तीनों राउंड तक आपको अच्छे कॉलेज नहीं मिले, मतलब जो कॉलेज आपको चाहिए थे वो नहीं मिले। तो सबसे बुरी बात आपकी वो है कि आपने ऑर्डर वाइज में कॉलेज पहले नहीं फिल करा होगा कायदे से, कि जो कॉलेज मुझे पहले चाहिए था वो नहीं फिल करा, ऊपर नीचे फिल करा। अब एक बच्चे के आए थे मैसेज, वो मुरादाबाद में ही पढ़ती है। अब क्या था कि मुरादाबाद को चाहिए था पहले, लेकिन उसने मुरादाबाद के पहले क्या डाल दिया, बांदा। अब बा-, मुरादाबाद के पहले बांदा डाल दिया। अब जैसे फोर्थ पर बांदा था, नीचे पर क्या था, फिफ्थ पर बा-, अ, फोर्थ पर बांदा और फिफ्थ पर मुरादाबाद। अब उसे बांदा मिल गया सेकंड में, अब ढूंढ रही है मुरादाबाद। तो जो फोर्थ में मिल गया, अब फोर्थ तक ही कॉलेज मिलेगा। मतलब इस चॉइस नंबर का क्या मतलब होता है कि जो मिल गया है ऑर्डर वाइज, ऑर्डर वाइज मैं क्यों चिल्ला रहा हूँ आप लोगों को कि फोर्थ में फिफ्थ में जो ऑर्डर करो, फर्स्ट, फर्स्ट में ऑर्डर करो, कि ऑर्डर वाइज ही चिल्ला रहा था कि जो भी ऑर्डर पर मिल जाएगा कॉलेज, जैसे फिफ्थ में मिल गया तो फिफ्थ के नीचे का कॉलेज नहीं मिलेगा आपको, ऊपर का कॉलेज मिलेगा। jeecup ये समझता है कि आपने जो भी ऑर्डर वाइज कॉलेज फिल किए हैं, सबसे पहले मुझे ये चाहिए था, उसके बाद ये, अगर ये नहीं मिलता है तो ये, ये नहीं मिलता है तो ये। तो इसके अकॉर्डिंग अब ये मिल चुका है तो अब इसके नीचे का नहीं देना है मुझे, इसके ऊपर का देना है, ठीक है। मान लो अगर उसके नीचे का देगा, उसका नीचे का कॉलेज बुरा होगा तो फिर तब तो बुरी बात हो जाएगी। तो इसलिए उसके ऑर्डर के अकॉर्डिंग ही आपको चलना होता है। लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं जिन्होंने अपने अच्छे ऑर्डर को नहीं फिल करा और उसके बाद अब उन्हें प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, ठीक है। अब बात करते हैं कि अगर आपसे गलती हो ही गई है, अच्छा कॉलेज नहीं मिला है तो क्या करें। तो आप विड्रा कर दो, नीचे ऑप्शन आएगा विड्रा का, विड्रा कर दोगे तो तीन हज़ार रुपये वापस आ जाएंगे और आपको फिर से फिफ्थ फोर्थ राउंड में अपनी न्यू रजिस्ट्रेशन को करा करके अपनी काउंसलिंग को आगे बढ़ाना है। कॉलेज तो वो नहीं मिल पाएगा, कॉलेज मतलब दिक्कत आ जाएगी थोड़ी सी कि कॉलेज नहीं वो मिल पाए, लेकिन ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है।
लेकिन कोई ना कोई उस ब्रांच से रिलेटेड, उस अच्छे कॉलेज से रिलेटेड कोई ना कोई ज़रूर आपको कॉलेज मिल जाएगा। अब एक बहुत बड़ा डाउट ये है कि जिन स्टूडेंट्स ने अपना फ्रीज तो करा, जिन स्टूडेंट्स ने फ्रीज तो करा लेकिन एडमिशन फ़ीस नहीं पेमेंट कर पाए, उनका क्या होगा? तो वो एडमिशन फ़ीस पेमेंट नहीं कर पाए हैं, लेकिन उनका क्या होगा कि वो अपनी काउंसलिंग से बाहर हो गए हैं, लेकिन अब फोर्थ राउंड में फिर से न्यू रजिस्ट्रेशन करा करके अपनी काउंसलिंग को आगे बढ़ा सकते हैं। अब उनकी बात करते हैं कि उन्होंने तीन हज़ार रुपये पेमेंट करे थे, उनका क्या होगा? तो तीन हज़ार रुपये आपको रिफ़ंड कर दिया जाएगा। अब उनकी बात करें जिन्होंने फ्रीज और float करना ही भूल गए, उनका क्या होगा? तो फ्रीज और float करना ही भूल गए तो वो भी काउंसलिंग से निकल चुके होते हैं। अब उन्हें फिर से फोर्थ राउंड में काउंसलिंग करने का मौका दे दिया जाता है और अगर उन्होंने तीन हज़ार पेमेंट करा था तो वो तीन हज़ार रुपये पेमेंट आपका वापस आ जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं कि चॉइस लॉकिंग प्रॉब्लम क्या होगी इस बार फोर्थ राउंड में, ठीक है। फोर्थ राउंड में क्या होगा कि अदर अदर देन बिहार वाले भी होंगे, ठीक है। अदर देन बिहार वालों का ये रूल होता है कि उन्हें दस कॉलेज की ही परमिशन दी जाती है फिल करने के लिए, ठीक है। तो ऐसे कॉलेज फिल करने हैं जो आपको पता हो कि आपको कॉलेज मिल ही जाए, ठीक है, सारे के सारे स्टूडेंट्स। तो बिल्कुल ऐसे कॉलेज आपको लॉक करने हैं जो आपको हंड्रेड परसेंट पता चल जाए कि आपको ये कॉलेज मिल ही जाए, तो उस कॉलेज को लॉक करना है, ठीक है। अब उन्हें बात करें जिन्हें कोई कॉलेज मिला ही नहीं है तो वो क्या करेंगे? तो जिन्हें कोई कॉलेज नहीं मिला है वो फोर्थ राउंड में अपनी चॉइस को थोड़ा चेंजेस करेंगे और जो भी कॉलेज लो लेवल के कॉलेज होंगे उन्हें थोड़ा ऊपर ले आएंगे, क्योंकि उन्हें तीन हज़ार रुपये पेमेंट तो करना नहीं है, वो ऑटोमेटिकली फोर्थ राउंड में इंटर कर चुके होंगे। तो बस अपनी चॉइस को थोड़ा चेंज करेंगे, ऑर्डर को चेंज करेंगे, तो उन्हें फोर्थ राउंड में कॉलेज मिलना स्टार्ट हो जाएगा। फोर्थ राउंड नहीं मिलता है, फिफ्थ नहीं मिलता है तो सिक्स्थ में चेंज करेंगे, उन्हें कॉलेज किसी न किसी तरीके से हम दिलवाने का पूरा प्रयास करेंगे, ठीक है। तो ये थी आपकी टोटल इन्फॉर्मेशन। कैसी लगी ये वीडियो बिल्कुल ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं एक ऐसी नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.